मुक्ख्यमंत्री एवम गोरप पीठाक देख्ष्वर योगिय नात ने कहा है कि धर्म एक ही है वह है सनातन धर्म बाकि सब संप्रदाय और उपासना पर दिती है सनातन धर्म मानवता का धर्म है यदि सनातन धर्म पर आघात होगा तो विश्व की मानवता पर संकट आ का सियम योगी गोरक नात मंदिर में युग पूर्स ब्रमलीन महंत दिगविजे नात की चववनवी एवम राष्ट संत ब्रमलीन महंत अवेग नात की नौवी पुन्टिती समहारों के उपलक्ष में आयुजित सब्त दिवसिय स्रीमिक नात कथा ग्यान यगी में अंतिम दिन सुमवार शाम विश्वास सत्य को समभोधित कर रहे थे इस दोरान उन्होंने अब बात कही देवरिया के कोटवाली छेत के फतह पूरु गाओं में सुमवार को सुबद 6 बजे जमीन के विवाद में पूर जिला पंचायर सदर्स की धारदार हत्यार से काट कर हत्या कर दी हत्या से आरकोशित पूर्जिला पंचायर सदर्स पक्ष के लोगों ने दूसरे पक्ष के घर में घुस कर पती पत्नी और उनके तीन बच्चों की गोली मार कर और धारदार से वार कर हत्या कर दी सबसे चोटा बेटा कंभी रूप से घायर है मामले में पुलिस ने दो यू गुंडई का मामला ठीक से स्थानथ नहीं हुआ था कि शहर में एक और पारसत की गुंडई का मामला सामनी आया है तबंग पारसव ने सिगरेट के 15 रुप रुकांदार ने पर द्भान दार को भारी पढ़ गया आरोपय के बीचभी पारसर ने रुपए मामने पर दुकान पुलिस ने फर्जी मार्क सीट बनाने वाले गैंग का भांडा फोर किया है। पुलिस करमी को चपल से पीटती हुई नजर आ रही है। करीब 30 से जादा लोग बुखार से पीडित हैं। लगातार केस बढ़ने से ग्रामीडों को संक्रमर का डर सता रहा है। में ग्रामीडों ने संक्रमर से बचने के लिए स्वास्ति विभाग से गाउं में दवा कई छिड़काव कराने और आसपास के सभी गाउं में शिवल लगा कर जांच करने की मांग की है। उत्रप्रदेश के संभल में एक गाउं में रहने वाली प्रेमी जोड़े से शव मिलने से पूरे इलाके में संसनी फ्याल गई है। गटा की जानकारी मिलते ही ग्रामीडों की भीड घटा हो गई है। शीशम के पेड़ पर लड़की और लड़के के शव को गाउं वालों की मदद से उतारा गया है। लड़का और लड़की एक ही परिवार से थे जिसमें प्रेम प्रिसंग का मामला बताया जा रहा है। गटा की सुष्ण मिलते ही भारी पुलिस फोर्स मौके पर पहुंची। पुलिस ने दोनों के शव को को स्माटम के लिए भेजा है। उतापदेश के फतेपूर से मानापता को शमसार करने वाला मामला सामने आया है। उतापदेश के देवरिया में महिला का शव मिलने से पूरे इलाके में संसनी फैल गई है। गटना की जानकारी ग्राम प्रधान ने पुलिस को दी। सुशना पर पुलिस गटना स्थल पहुची जहां एक महिला का शव खेत में तीन तुकड़ों में पड़ा हुआ था। गट्दे में लप्टा हुआ था। अहीं कमर से नीचे दोनों पहरों को हत्यारे ने अलग-अलग काड कर दो ट्राली बैग में भर करसड़क के किनारे धान की खेत में फेक दिया था। मामला देवरिया के बलुवनी धना छेत के मुंडेरा गाउं का है। कानपुर में उधार समोसे मांगना गराहक के लिए जान लेवा साबित हो गया। गराहक द्वारा 10 रुपए के समोसा उधार मांगने से दुकानदार भड़क गया। उसने करहाई में खौलता हुआ तेल गराहक पर डाल दिया। हाथे में गराहक की पीट बुरी तरह जुलज गई है, कमभीर हालात में उसे अस्पताल में भड़ती कराया गया है। पिड़ित गराहक के पिटा ने दुकानदार के खिलाप उलस में शिकायत दर्ज करा दी है। बने रहे हमारे साथ देखते रहें, पब्लिक न्यूस टीवी